ये सरकार संविधान को दरकिनार रख करके औना पौना कानून बना करके संविधान में लिखी गई बातों को नजरअंदाज करती है। जैसे संविधान में लिखा हुआ है कि किसी एक व्यक्ति के पास पूंजी का संकेंद्रण नहीं होना चाहिए, लेकिन ये सरेआम सारे एयरपोर्ट एक पूंजीपति को बेच रहे हैं, दे रहे हैं। अब बदले में क्या पाते हैं ये जानने की बात है। तो इसीलिए ये सामान्य बहुमत से संविधान की व्याख्या वाले सुप्रीम कोर्ट के फैसलों को अपास्त करते जा रहे हैं, निरस्त करते जा रहे हैं, पलटते जा रहे हैं। तो कुल मिलाकर मैं यही कह रहा हूं कि इलेक्टोरल बॉन्ड का जो फैसला है ये अनुच्छेद उन्नीस एक यानी भारत के संविधान में उल्लिखित मूल अधिकार से जुड़ा हुआ है। सुप्रीम कोर्ट ने इलेक्टोरल बॉन्ड को जो निरस्त किया है वो केवल उस कानून भर को नहीं निरस्त किया जिससे इलेक्टोरल बॉन्ड चल रहा था, बल्कि उस कानून को मूल अधिकार के खिलाफ मानते हुए निरस्त किया, यानी संविधान के खिलाफ है। तो या तो भैया संविधान में दो तिहाई बहुमत से संशोधन करो और जो खिलाफ संविधान में जहां वो टकरा रहा वहां से वो संविधान को बदल दो, अन्यथा आप संविधान के खिलाफ कोई कानून फिर से अध्यादेश के जरिए कैसे जिंदा कर सकते हैं? नहीं कर सकते। मोदी सरकार ने कई बार ये किया है। और एक निर्वाचन आयुक्त की नियुक्ति वाला है, एक जो है केजरीवाल सरकार की ट्रांसफर पोस्टिंग की शक्ति वाला है। ये तीन फैसले ऐसे आए हैं जो मोदी सरकार के खिलाफ थे, जिनमें से दो को तो उन्होंने उलट दिया। अब तीसरे के बारे में भी लोगों को आशंका है, लेकिन मैं कानून का विद्यार्थी होने के नाते, संविधान का विद्यार्थी होने के नाते यह स्पष्ट हूं, एकदम दृढ़ मत पर हूं कि संविधान की व्याख्या जो सुप्रीम कोर्ट की संविधान पीठ कर देती है उसे सामान्य बहुमत से कानून बनाकर और उसके विकल्प के रूप में अध्यादेश के माध्यम से उल्टा नहीं जा सकता। हेलो दोस्तों, आप सभी का the logical Indian YouTube channel में बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं एडवोकेट पंकज कुमार त्रिपाठी और दोस्तों आज मैं चर्चा करूंगा कि क्या सुप्रीम कोर्ट के द्वारा संविधान की व्याख्या के आधार पर इलेक्टोरल बॉन्ड को निरस्त करने वाला, असंवैधानिक बताने वाला जो फैसला आया है, जो पांच जजेज की संविधान पीठ द्वारा निर्णय आया है, उसे मोदी सरकार अध्यादेश के जरिए पलट सकती है, उसे निरस्त कर सकती है, फिर से इलेक्टोरल बॉन्ड को बहाल कर सकती है। यह सवाल संविधान से जुड़ा हुआ है कि संविधान में क्या लिखा हुआ है, यानी मैं आपको संविधान बताऊंगा यहां पर। अब यह सवाल उठ क्यों रहा है? क्योंकि विगत कुछ वर्षों में ऐसा देखा गया है कि जब कभी सुप्रीम कोर्ट ने संविधान पीठ के माध्यम से कोई फैसला दिया है जो मोदी सरकार के खिलाफ है, तो मोदी सरकार अध्यादेश के जरिए और फिर कानून के जरिए उसको पलट दी है। दो फैसलों का मैं पहले जिक्र कर लूं, फिर आगे इस पर चर्चा करूंगा। दोस्तों, पहला मामला है निर्वाचन आयुक्तों की नियुक्ति का।
जिसमें सुप्रीम कोर्ट ने एक पैनल बनाया जो निर्वाचन आयुक्तों की नियुक्ति करेगा, नाम तय करेगा। उस पैनल में सरकार यानी प्रधानमंत्री, विपक्ष यानी विपक्ष का नेता या सबसे बड़े दल का नेता, और एक रेफरी के रूप में, एक तीसरे मेंबर के रूप में भारत के मुख्य न्यायाधीश होंगे, जो कोई पद पर रहेंगे उस समय, जिससे कि निर्वाचन आयोग सरकार के नियंत्रण में न हो जाए। इस फैसले को मोदी सरकार ने ऑर्डिनेंस के जरिए और फिर कानून बनाकर पलट दिया। दूसरा एक फैसला आया था कि दिल्ली की केजरीवाल सरकार को, यानी दिल्ली की जो लोकल गवर्नमेंट है, क्या उसकी शक्तियां उन विभागों के अधिकारियों की ट्रांसफर पोस्टिंग तक हैं जो विभाग उन विषयों से जुड़े हुए हैं जिस पर दिल्ली की विधानसभा को शक्ति है कानून बनाने की। केंद्र सरकार ने एलजी के जरिए उन शक्तियों का प्रयोग अपने हाथ में ले रखा था, यह कहकर कि यह केंद्र शासित प्रदेश है। सुप्रीम कोर्ट ने व्याख्या करते हुए बताया कि दिल्ली पूर्ण केंद्र शासित नहीं है। जैसे चंडीगढ़ पूर्ण केंद्र शासित है, वहां विधानसभा नहीं मिलेगी। दादर नागर हवेली दमन दीव में विधानसभा नहीं है। अंडमान निकोबार केंद्र शासित है, वहां कोई विधानसभा और मंत्रिपरिषद नहीं है। लक्षद्वीप केंद्र शासित प्रदेश है, वहां कोई विधानसभा और मंत्रिपरिषद नहीं है। लेकिन दिल्ली में विधानसभा और मंत्रिपरिषद है। केवल तीन विषयों को छोड़कर राज्य सूची के सभी विषयों पर दिल्ली की विधानसभा को कानून बनाने का और वहां की सरकार को उन विषयों पर शासन करने का उसी प्रकार अधिकार है जैसे किसी पूर्ण राज्य की विधानसभा और सरकार को राज्य सूची के सभी विषयों पर होता है। तीन विषय को छोड़ दीजिए जो दिल्ली में लागू नहीं होंगे, वो चले जाएंगे केंद्र के पास। यानी उन तीन विषयों के लिए ही वहां केवल केंद्र शासित शासन है, शेष के लिए वो पूर्ण राज्य है अपने आप में। दूसरा ऐसा ही राज्य है पुदुचेरी, है तो संघ शासित प्रदेश, लेकिन तीन विषयों को छोड़कर से सारे विषय वहां की विधानसभा और वहां की सरकार के पास हैं। तो सर्वोच्च न्यायालय ने व्याख्या की कि जिन विभागों का विषय, जैसे परिवहन, तो परिवहन विभाग, परिवहन विषय ट्रांसपोर्टेशन दिल्ली सरकार के पास है, तो केंद्र सरकार उसके अधिकारी की नियुक्ति, तैनाती, पोस्टिंग नहीं कर सकती, क्योंकि जिस विषय पर जो सरकार नियंत्रण रखेगी ट्रांसफर पोस्टिंग भी वही करेगी। ये बड़ी सामान्य सी समझ का कानून है जो संविधान में लिखा हुआ है। लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने जब ये व्याख्या कर दी तो मोदी सरकार ने पहले अध्यादेश से और बाद में कानून लाकर सामान्य बहुमत से सुप्रीम कोर्ट के उस निर्णय को पलट दिया जो सुप्रीम कोर्ट ने संविधान की व्याख्या करके की थी। तो क्या इलेक्टोरल बॉन्ड पर जो फैसला आया है इसको भी मोदी सरकार अध्यादेश के जरिए पलट सकती है, कानून बनाकर पलट सकती है? पहली बात कानून बनाने की कर दें 10 फरवरी को संसद का सत्र समाप्त हो गया है और अब देश चुनाव में जा रहा है, अब इस लोकसभा की बैठक नहीं हो सकती, संसद का सत्र समाप्त है, तो कानून तो बन ही नहीं सकता, तो क्या अध्यादेश जारी हो सकता है? दोस्तों, अनुच्छेद 123 मेरी किताब में अगर आप पढ़ेंगे तो इसमें आपको मिलेगा राष्ट्रपति के अध्यादेश जारी करने की शक्ति। राष्ट्रपति अनुच्छेद 123 में उन्हीं विषयों पर केवल अध्यादेश जारी कर सकते हैं जिन विषयों पर संसद सामान्य बहुमत से कानून बना सकती है। तो संसद सामान्य बहुमत से कानून किस विषय पर नहीं बना सकती? संविधान में अगर कोई संशोधन करना है तो संशोधन जो है वो सामान्य बहुमत से नहीं कर सकती। अलग-अलग दोनों सदनों का यानी लोकसभा और राज्यसभा का दो तिहाई बहुमत चाहिए। ये कहां लिखा है? अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ में, आर्टिकल 368 में। इस पर भी मेरी किताब में पूरा बाकायदा चार्ट बनाकर मैंने समझाया है। देखिए, इस पर मैंने समझाया है बाकायदा कि दो तिहाई बहुमत से संशोधन करेंगे संसद के विशेष बहुमत दो तिहाई द्वारा। विशेष बहुमत क्या होता है? दो तिहाई सदस्यों का समर्थन आवश्यक होता है। यही बात इंग्लिश मीडियम की किताब में भी आपको मिलेगी। अनुच्छेद तीन सौ उनसठ की व्याख्या करके मैंने लिखा है। तो संविधान संशोधन दो तिहाई बहुमत से होता है संसद के, और जो काम दो तिहाई बहुमत से संसद कर सकती उस कार्य को राष्ट्रपति अध्यादेश के जरिए नहीं कर सकते। जो संसद सामान्य बहुमत से कानून बनाती है, आम कानून, उसी को अध्यादेश के जरिए भी कुछ दिन के लिए बनाया जाता है। फिर से बता दूं कि जो कानून सामान्य बहुमत से संसद बना सकती है, विधानमंडल बना सकते हैं, उन्हीं को राष्ट्रपति द्वारा, राज्यों में राज्यपाल द्वारा अध्यादेश के माध्यम से कुछ थोड़े से समय के लिए बना दिया जाता है। संसद द्वारा जो संविधान में संशोधन किए जाने की प्रक्रिया है, जो दो तिहाई बहुमत से होती है, उस प्रक्रिया से जो संशोधन संभव है वो संशोधन अध्यादेश के जरिए नहीं हो सकता। यानी अगर कोई ऐसा कानून बनाया जाना है जो संविधान के खिलाफ जा रहा है तो इस संविधान को ही बदलना होगा, अन्यथा आप उस कानून को नहीं बना सकते। अब सवाल यह है कि तो फिर मोदी सरकार ने दिल्ली की केजरीवाल सरकार को जो शक्ति मिली हुई है संविधान में, जो व्याख्या सुप्रीम कोर्ट ने की थी, कि ट्रांसपोर्ट विभाग के अधिकारियों की ट्रांसफर पोस्टिंग की पावर संविधान के अनुसार दिल्ली सरकार को है, उसको ऑर्डिनेंस के जरिए कैसे मोदी सरकार ने बदल दिया? तो मैं संविधान का विद्यार्थी होने के नाते 20 वर्षों के अपने संविधान अध्यापन के अनुभव के आधार पर यह कह सकता हूं कि केजरीवाल सरकार को जो ट्रांसफर पोस्टिंग की पावर संविधान में दी गई है, जिसकी घोषणा अपने 5 सदस्यीय संविधान पीठ के माध्यम से सुप्रीम कोर्ट ने की, उसके खिलाफ अध्यादेश जारी करके उसे समाप्त नहीं किया जा सकता। सामान्य कानून जो मोदी सरकार ने फिर बनवाया वो कानून असंवैधानिक है। फिर आप कहेंगे सर लेकिन वहां तो बन गया। भाई बन गया तो अब उसे फिर सुप्रीम कोर्ट में चुनौती दी गई है, सुप्रीम कोर्ट उसे असंवैधानिक करेगा, क्योंकि प्रक्रिया यह है कि संविधान में अगर कहीं कोई बदलाव करना है तो संविधान संशोधन की प्रक्रिया से करना होगा, और संविधान संशोधन दो तिहाई बहुमत से होगा, वो साधारण बहुमत से होगा नहीं। जो साधारण बहुमत से नहीं होगा वो अध्यादेश से नहीं होगा। अब सवाल यह है कि संविधान में क्या लिखा है ये कौन बताएगा? तो संविधान में क्या लिखा है इसको तो पढ़कर कोई भी जान सकता है, इसके अलावा हम जैसे लोग इसकी व्याख्या करके बताते हैं। लेकिन संविधान में क्या लिखा है, जो लिखा है उसका क्या अर्थ है, इसकी अंतिम व्याख्या की शक्ति और जिम्मेदारी सुप्रीम कोर्ट को दी गई है। सुप्रीम कोर्ट जो कह देगा वही माना जाएगा कि वही इसका अर्थ है। तो सुप्रीम कोर्ट अपने निर्णय के माध्यम से, जब संविधान पीठ का निर्णय आता है तो उस निर्णय के माध्यम से संविधान की व्याख्या करता है। वो किसी सामान्य कानून की व्याख्या नहीं करता, वो संविधान की व्याख्या करता है। तो सुप्रीम कोर्ट के द्वारा संविधान की व्याख्या से जो अर्थ बताया जाता है वो वास्तव में संविधान है। अब आप ही बताइए दोस्तों कि फिर उस अर्थ को कैसे सामान्य बहुमत से बदल सकती है सरकार? क्योंकि संविधान में संशोधन करके बदल पाएंगे ना। इसका मतलब क्या हुआ कि संविधान की जो व्याख्या सुप्रीम कोर्ट कर रही है, जो अर्थ बता रही है, वही संविधान है। तो उसमें अगर कोई बदलाव करना है, उसके खिलाफ कोई बात करनी है, उसको उलटना है, पलटना है, तो यह सामान्य बहुमत से बनाए कानून के माध्यम से संभव ही नहीं है। इसे केवल संविधान संशोधन करके ही पलटा जा सकता है। इंदिरा गांधी के समय में जब सुप्रीम कोर्ट दो बार तीन बार इंदिरा गांधी द्वारा बनाए गए कानूनों को असंवैधानिक घोषित किया है, तो वो बार बार संविधान संशोधन करके संविधान में बदलाव करवाती थी। बाद में सुप्रीम कोर्ट ने कह दिया कि कुछ हिस्से में बदलाव संभव ही नहीं है।
आप लोगों को लगता है ना कि सुप्रीम कोर्ट हमेशा से कमजोर रहा है, ऐसा नहीं है। दरअसल इंदिरा गांधी जो संविधान के साथ छेड़छाड़ कर रही थी, वो संविधान में दिए गए प्रावधानों के हिसाब से कर रही थी, इसीलिए न्यायालय की व्याख्या उन पर लागू हो गई। लेकिन ये सरकार तो जैसे कहीं से भी घर को तोड़ने वाला कोई काम करे, संविधान में कहीं से भी छेद कर दो, कहीं से सुराख कर दो। इंदिरा गांधी के की कार्यवाही में और मोदी की कार्यवाही में एक अंतर है। क्या अंतर है? इंदिरा गांधी ये दिखाना चाह रही थी कि जो संविधान बाबा साहब ने, संविधान सभा ने लिखा है, उसमें सरकार को ज्यादा शक्ति है। सुप्रीम कोर्ट ने व्याख्या करके समझाया कि नहीं, आपको शक्ति ज्यादा नहीं है, लेकिन क्योंकि वो संविधान के अंतर्गत अपनी शक्तियों को बता रही थी और संसद की संशोधन की शक्ति का प्रयोग कर रही थी जो संविधान में लिखा हुआ है, तो इसलिए यह साबित होता है कि उनकी संविधान में अटूट आस्था थी। लेकिन यह सरकार संविधान को दरकिनार रख करके, औना पौना कानून बना करके संविधान में लिखी गई बातों को नजरअंदाज करती है। जैसे संविधान में लिखा हुआ है कि किसी एक व्यक्ति के पास पूंजी का संकेंद्रण नहीं होना चाहिए, लेकिन ये सरेआम सारे एयरपोर्ट एक पूंजीपति को बेच रहे हैं, दे रहे हैं। अब बदले में क्या पाते हैं ये जानने की बात है। तो इसीलिए ये सामान्य बहुमत से संविधान की व्याख्या वाले सुप्रीम कोर्ट के फैसलों को अपास्त करते जा रहे हैं, निरस्त करते जा रहे हैं, पलटते जा रहे हैं। तो कुल मिलाकर मैं यही कह रहा हूं कि इलेक्टोरल बॉन्ड का जो फैसला है ये अनुच्छेद 19(1 यानी भारत के संविधान में उल्लिखित मूल अधिकार से जुड़ा हुआ है। सुप्रीम कोर्ट ने इलेक्टोरल बॉन्ड को जो निरस्त किया है वो केवल उस कानून भर को नहीं निरस्त किया जिससे इलेक्टोरल बॉन्ड चल रहा था, बल्कि उस कानून को मूल अधिकार के खिलाफ मानते हुए निरस्त किया, यानी संविधान के खिलाफ है। तो या तो भैया संविधान में दो तिहाई बहुमत से संशोधन करो और जो खिलाफ संविधान में जहां वो टकरा रहा वहां से वो संविधान को बदल दो, अन्यथा आप संविधान के खिलाफ कोई कानून फिर से अध्यादेश के जरिए कैसे जिंदा कर सकते हैं? नहीं कर सकते। मोदी सरकार ने कई बार ये किया है। सुप्रीम कोर्ट ने तो इधर 2019 के बाद पहली बार कोई ऐसा फैसला दिया है, और एक निर्वाचन आयुक्त की नियुक्ति वाला है, एक जो है केजरीवाल सरकार की ट्रांसफर पोस्टिंग की शक्ति वाला है। ये तीन फैसले ऐसे आए हैं जो मोदी सरकार के खिलाफ थे, जिनमें से दो को तो उन्होंने उलट दिया। अब तीसरे के बारे में भी लोगों को आशंका है, लेकिन मैं कानून का विद्यार्थी होने के नाते, संविधान का विद्यार्थी होने के नाते एकदम दृढ़ मत पर हूं कि संविधान की व्याख्या जो सुप्रीम कोर्ट की संविधान पीठ कर देती है उसे सामान्य बहुमत से कानून बनाकर और उसके विकल्प के रूप में अध्यादेश के माध्यम से उल्टा नहीं जा सकता।
अगर ऐसा कोई कदम उठाती है मोदी सरकार तो वो कदम भी असंवैधानिक होगा, उस अध्यादेश को भी असंवैधानिक घोषित कर देना होगा। लेकिन दोस्तों, इसमें खेल क्या होता है? न्यायालय जब कार्रवाई करते हैं तो थोड़ा समय लगाते हैं, दोनों पक्षों को सुनते हैं, संविधान में लिखा हुआ है। तो ये सरकार क्या कर रही है कि किसी भी तरीके से, चूंकि संविधान को इनको ढकेलना है, जी हां, इनके आचरण से स्पष्ट है, मैं इनके आचरण के आधार पर यह बात कर रहा हूं। तो अगर ये कल को एक अध्यादेश ला दें और उस अध्यादेश के जरिए एसबीआई के जनरल मैनेजर को आदेश दे दें कि आप मत घोषणा करिए जो सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि सबका नाम बताइए कौन कितना चंदा दिया, तो जनरल मैनेजर उसी अध्यादेश की आड़ में छुप जाएगा। अब फिर मामला आएगा सुप्रीम कोर्ट में कि अध्यादेश सही है कि गलत, तो दो महीना चार महीना तो लग जाएगा ना। ये इस तरह से काम कर रहे हैं कि मतलब जहां जितना बिगाड़ सको। आप सोचिए कि मुझे कोई चलती गाड़ी को बिगाड़ना है कि वो न चले, तो मुझे ये थोड़ी सोचना है कहां से बिगाड़े, मैं कहीं से बिगाड़ूंगा, कुछ भी कर दूंगा। लेकिन इसमें एक प्रभाव पड़ेगा कि मैं गाड़ी बिगाड़ने वाला हूं, ये दुनिया जान जाएगी। फिर मैं ये नहीं कह पाऊंगा कि नहीं मैं तो गाड़ी चलाना चाह रहा हूं, मैं अच्छे से चलाना चाह रहा हूं। धीरे धीरे भारत की जनता ये जानने लगी है कि मोदी सरकार संविधान के अंतर्गत तमाम संस्थानों, न्यायालयों, अन्य सरकारों, राज्यों की सरकारों को जो शक्तियां दी गई हैं, उन्हें किसी भी तरह से इन किन प्रकार हड़प कर अपने पास ले आ रही है। उसमें भी सीधे सीधे नरेंद्र मोदी जी के हाथ में कर रही है और देश की समस्त संपदा कुछ चंद पूंजीपतियों के हाथ में कर रही है। ऐसा करने में सफल हो सके, इसीलिए जनता के हितों के लिए आवाज उठाने वाली विपक्ष को हमेशा हमेशा ईडी और सीबीआई, आईटी के जरिए परेशान किया जा रहा है, आईटी सेल और मीडिया के जरिए बदनाम किया जा रहा है। लेकिन जनता अब ये जानने लगी है कि ये सब संविधान में जो विकेंद्रीकरण है सत्ता का, उसको बर्बाद करने की साजिश है। यानी ये सब कुछ जितना भी कारनामा सरकार कर रही है वो सब का सब इस संविधान के खिलाफ है, उस संविधान के खिलाफ है जो हमारे सबके पूर्वजों ने संविधान सभा में बैठकर बाबा साहब द्वारा बनाए गए प्रारूप पर चर्चा करते हुए एक मत होकर आम सहमति से पारित किया था। केवल दो संगठन भारत में थे जो इसका विरोध कर रहे थे, एक हिंदू महासभा एक पार्टी थी वो विरोध कर रही थी, और एक अब तक रजिस्टर्ड ही नहीं है संगठन आरएसएस। ये दो इसके विरोध में तब भी थे, आज कहाँ खड़े हैं ये बताने की जरूरत नहीं है। आज तो संविधान का चोला ये लोग ओढ़ लेते हैं, लेकिन इनकी पूरी कोशिश जो दृष्टिगत होती है वो संविधान के खिलाफ कार्य करने की होती है।
ऐसे में दोस्तों, मैं अंत में यही कहकर इस वीडियो को बंद करूंगा कि जागरूक जनता ही इस संविधान को बचा सकती है, जागरूक जनता ही लोकतंत्र की सच्ची प्रहरी है और उसको होना भी है, क्योंकि जनता के लिए ही तो ये संविधान लिखा गया है। तो जब जनता के लिए ही लिखा गया है तो अंत में रखवाली तो जनता को ही करनी पड़ेगी। इसलिए संविधान को जानना बहुत जरूरी है और संविधान को जानने के लिए दो ही काम करिए, पर्याप्त है। वैसे तो कहीं से भी आप अध्ययन कर सकते हैं, मेरी वीडियोज देखिए, और अगर आवश्यकता हो तो इन किताबों को हिंदी माध्यम या इंग्लिश मीडियम एक ही किताब है, नीचे दिए गए नंबर पर व्हाट्सएप करके इसको मंगवा सकते हैं। तो आज की वीडियो में इतना ही, फिर हम मिलेंगे। जय संविधान।